कि साथियों हमारी सरकार किसानों के कल्यान के लिए खास कर छोटे किसानों के कल्यान के लिए देश के क्रसी जगत के हित्में देश के हिच में गाउं गरीब के उज्वल भविष्च के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्पनभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझा नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था क्रिशी अर्थसास्त्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें क्रिशी कानूनों के महत्वपूर्ण को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तरक को समझने में भी कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतरास था सरकार उन्हें बदलने के लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरां ये विशह माननीय सर्वोच नयाले के पास भी चला गया यह सारी बाते देश के सामने हैं इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रिदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्रह में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की संविधानिक प्रक्या को पूरा कर देंगे साथ साथ